Hi everyone, welcome back to the new video. और आज के वीडियो में हम लोग बेसिकली एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं जिसका नाम है प्रॉफिट बुकिंग। काफ़ी लोग स्टॉक्स को बाई तो कर लेते हैं बट वो प्रॉफिट बुक करना भूल जाते हैं एंड उन्हें लगता है कि उन्हें किसी भी स्टॉक में सिर्फ एंट्री करनी है और उसके बाद ज़िंदगी भर के लिए होल्ड करके रखना है, जो कि एक अच्छा तरीका नहीं होता है। अगर आप एक ट्रेडर हो तो आपको सही पॉइंट पर प्रॉफिट बुकिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इवन अगर आप एक इन्वेस्टर हो तब भी आपको सही टाइम पर प्रॉफिट बुक करना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे आपके रिटर्न्स जो है वो इंक्रीज होते हैं। अगर आप nifty में एक पॉइंट पे इन्वेस्ट करते हो एंड उसके बाद आप वहां से कभी एग्जिट ही नहीं लेते हो तो ये जो भी कंसोलिडेशन का जोन होता है ये आपको रिटर्न्स को ईट करता है एक तरीके से। सो, अगर हम लोग इस बात का एक एग्जांपल देखना चाहें तो बहुत ईजी सा एग्जांपल मैं आपको nifty के एक बार मंथली चार्ट पे दिखाना चाहूंगा। तो ये था आपका 2007 का लेवल एंड उसके बाद ये लेवल आपका कब ब्रेक हुआ है, अराउंड 2015 के आसपास। तो अब दो चीज़ों को ध्यान से समझिएगा। पहला होता है सही जगह पे बाई करना। जिसने 2007 के टॉप पे बाई करा है वो एक अच्छा इन्वेस्टर नहीं है, या फिर उसकी investing जर्नी स्टार्ट हो रही होगी एंड काफ़ी लोगों की एंड भी हो गई होगी इस फॉल के बाद। बट जो भी एक इंटेलिजेंट इन्वेस्टर था या फिर जो एक एक्सपीरियंस्ड इंसान था उसने कहाँ पे बाई करा होगा nifty को, इस फॉल में उसने एवरेजिंग करी होगी। अब एवरेजिंग करके जो भी उसका एक बेस प्राइस निकल के आया होगा, मान लेते हैं दिस वाज द पॉइंट जो उसका एक बेस investment का पॉइंट निकला था जहां पे उसने सबसे ज्यादा अपना कैपिटल पूरा इन्वेस्ट करा था मार्केट के अंदर। अब ये पॉइंट आपका जो उसके बाद ऑल टाइम हाई तक जाने में से कितना टाइम लगा, अराउंड अराउंड दो साल मान लेते हैं। तो दो साल में nifty ने आपको कितने परसेंट के रिटर्न्स दिए, चलिए ये भी देख लेते हैं। तो अगर हम लोग ये एक बेस प्राइस मान रहे हैं तो यहां से अराउंड सिक्सटी परसेंट के रिटर्न्स दे दिए nifty ने दो साल के अंदर। अब यहाँ पे जिस इंसान ने at least partial profit booking करी वो एक एक्सपीरियंस्ड इंसान है और उसे पता है कि जब nifty ने इतने शॉर्ट टर्म में इतने अच्छे खासे रिटर्न्स दे दिए हैं तो यहाँ से कुछ ना कुछ प्रॉफिट बुक करना जरूरी है, बिकॉज ये ऑल टाइम हाई भी है। बट अब आप ये सोचिए कि कुछ इंसान जो ऐसे होते हैं, कुछ इन्वेस्टर्स जो ऐसे होते हैं जो सिर्फ एक पॉइंट पे बाई करके भूल जाते हैं, तो उनके साथ यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हुई, उन्होंने यहाँ पे स्टॉक को बाई करा या फिर nifty को बाई करा, दो साल में 61% के रिटर्न्स को उन्होंने बुक नहीं करा। देन उन्हें और कितना ज्यादा वेट करना पड़ा इसी सेम रिटर्न्स को यहाँ से निकालने का। तो ये हम लोग को मिला था दो साल में, लेकिन अगर आप देखोगे तो ये nifty ने तीन साल तक आने वाले टाइम में कोई रिटर्न नहीं दिया, विच मींस जो 60% हम लोगों को टू इयर्स के अंदर मिला है वही 60% बाकी लोगों को कितने टाइम में मिला है, अराउंड फाइव ईयर्स में। तो इसीलिए बोला जाता है कि प्रॉफिट बुकिंग करना सही टाइम पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड अगर कुछ लोग कहेंगे उसके बाद ये रैली तो आई, लेकिन ये तो हम लोग भी कैप्चर कर सकते थे, हम लोगों ने ये जो रैली कैप्चर करी उसके बाद यहाँ पे जब nifty ने ब्रेकआउट दिया देन एक और एंट्री हम लोग यहाँ पे अपनी बना सकते थे एंड यहाँ पे अपना टारगेट रख सकते थे। सेम चीज अगर मैं अभी आपसे कहूँ तो nifty में यहाँ पे क्या हो रहा है, अगर आप देखोगे तो मंथली चार्ट पे भी आपको एक proper cup and handle type of pattern दिखेगा। इसके ब्रेकआउट के बाद जो इसका टारगेट होता है वो इसका टारगेट अचीव हो चुका है। तो क्या यहाँ पे थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग नहीं करनी चाहिए हम लोगों को? मेरे हिसाब से तो करनी चाहिए। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं करी है तो आप थोड़ा सा इस डिसीजन के बारे में अपना और सोच सकते हो। यहाँ पे अगर आप प्रॉफिट बुक करते हो तो आप एक गलत इंसान नहीं हो, बिकॉज आप ऑल टाइम हाई पे प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हो।
जहां पे लोग इस समय बाइंग करने के लिए आते हैं। तो आप एक ऐसे इन्वेस्टर या फिर ट्रेडर हो जो टॉप फाइव टू सिक्स परसेंट में आएगा, बिकॉज बाकी जनता क्या करती है यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करती है, एस I Ps करती है, बट आपको पता है कि यहाँ पे सही चीज़ क्या रहेगी करना। तो अगर इसी तरीके से हम लोग स्टॉक्स के बारे में बात कर लें और देख लें कि किस स्टॉक में हम लोगों का कैसा टारगेट अचीव हुआ है और अब क्या यहाँ से हम लोगों को ऊपर जाने की चांसेस ज़्यादा दिख रहे हैं या फिर स्टॉक के नीचे आने के चांसेस ज़्यादा दिख रहे हैं। तो पहला स्टॉक है हम लोग का आज का स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। इस स्टॉक को मैंने अराउंड 570 के आसपास कैप्चर करा था। मैंने काफ़ी सारे वीडियोज़ में भी बताया था कि स्टॉक अपने सपोर्ट ट्रेंड लाइन पे है, यहाँ से ब्रेकडाउन आने के चांसेस थोड़े से कम है, यहाँ से रिवर्सल आने के चांसेस ज़्यादा हैं। और स्टॉक में हुआ क्या, बिल्कुल वैसा ही हुआ कि यहाँ पे एक बहुत अच्छा रिवर्सल आया स्टॉक में और लास्ट दो से तीन वीक में स्टॉक ने एक बहुत अच्छा खासा मोमेंटम भी शो करा। यहाँ पे आपको रिवर्स हेड एंड शोल्डर दिख रहा होगा, साथ ही साथ यहाँ पे जो आपका रिवर्स हेड एंड शोल्डर का टारगेट है वो भी अचीव हो चुका है। तो अब काफ़ी लोग कहेंगे कि एसबीआई जैसे अच्छे स्टॉक में कैसे कोई एग्जिट कर सकता है, कैसे कोई इतने अच्छे स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग के लिए कह सकता है, हमने तो लॉन्ग टर्म के लिए लिया था। तो देखिए, अगर आपका व्यू पाँच से दस साल का है तो आपको कुछ भी सेलिंग और बाइंग करने की इस समय ज़रूरत नहीं है। अगर आपने अच्छे स्टॉक्स को अच्छे लेवल्स पे बाई करके रखा है तो आप पाँच से दस साल होल्ड करिए, आपको गारंटीड अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। बट ये मैं उनके लिए कह रहा हूँ जो पोजिशनल ट्रेड्स लेते हैं, जो सिक्स मंथ्स के लिए, वन ईयर के लिए किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं और चाहते हैं कि एक अच्छा खासा रिटर्न मिल जाए। तो अगर हम लोग यहाँ पे एसबीआई की बात करें तो इसमें कितना रिटर्न मिल चुका है आफ्टर ब्रेकआउट में यहाँ पे देखेंगे तो अराउंड ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका एक साल में भी टारगेट है ना तो ये बहुत अच्छा टारगेट है और स्टॉक ने आपको एक साल तो छोड़िए, मुश्किल से दो तीन महीने के अंदर इतना बड़ा रिटर्न दे दिया है ऑलरेडी। तो यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना कुछ भी गलत नहीं है, क्योंकि जो यहाँ पे अब हम लोग की प्रोबेबिलिटी आती है वो ऊपर जाने की कम है, वो नीचे जाने की ज्यादा आती है। एंड अगर अभी तक आपने वीडियो को ध्यान से देखा है तो आप समझ रहे होगे नीचे आने का ये मतलब नहीं कि स्टॉक क्रैश हो जाएगा। नीचे आने का ये मतलब है हो सकता है यहाँ पे बहुत लंबा चौड़ा कंसोलिडेशन चले, टाइम करेक्शन हो, प्राइस करेक्शन ना हो, लेकिन टाइम करेक्शन बहुत ज़्यादा हो कि स्टॉक एक ही रेंज में यहाँ पे घूमता चला जाए और आपको ना प्रॉफिट दे ना आपको एग्जिट करने का मौका दे। तो हमेशा आपको कुछ ना कुछ पार्शियल एटलीस्ट प्रॉफिट बुक करना यहाँ पे जरूरी है। मैंने पर्सनली भी बाई करा था और मैंने कुछ ना कुछ प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे ऑलरेडी करना स्टार्ट कर दी है। अब वो प्रॉफिट बुकिंग बहुत धीरे धीरे काम चलता है उसमें, क्योंकि हम लोग को ये देखना होता है कि स्टॉक का कहाँ पे बहुत ज़्यादा ओवर स्ट्रेचिंग हो चुकी है। तो करेंटली मेरे हिसाब से एसबीआई में ठीक ठाक ओवर स्ट्रेचिंग हो चुकी है, तो कुछ ना कुछ क्वांटिटी यहाँ पे बुक करना बनता है। नाउ नेक्स्ट लेवल इसके बाइंग के क्या हो सकते हैं, टारगेट क्या हो सकता है, तो देखिए ऊपर का टारगेट निकालना इंपॉसिबल है, बट नीचे जो एक अच्छा बाइंग लेवल होगा वो आपका सेम टू सेम सिक्स हंड्रेड और सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी के आसपास होने वाला है। अब ये स्टॉक वहां पे आता है नहीं आता है, अगर हम लोग यहाँ पे अभी प्रॉफिट बुकिंग कर लेंगे तो हम लोग को वो सोचने की उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। सो, आज का हम लोग का सेकंड स्टॉक है आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड और ये आपके लिए एक ट्रेड अपॉर्चुनिटी भी क्रिएट कर रहा है। और यहाँ पे मैं आपसे ये भी कहने वाला हूँ कि इसमें प्रॉफिट बुकिंग कब कर सकते हैं। अभी इसमें आपको कुछ ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है। अगर आप इन स्टॉक्स में से किसी भी स्टॉक को होल्ड कर रहे हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। और लास्ट में मैं आपको एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ, तो उसे बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो सेकेंड स्टॉक के ऊपर अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो जो मेरा पर्सनल बाइंग प्राइस था वो था अराउंड थर्टीन के। ओके, सो 1360 से स्टॉक 1700 जा चुका है, अच्छा खासा 20-30% के रिटर्न्स ऑलरेडी दे चुका है। तो यहाँ पे मेरा प्रॉफिट बुकिंग करना बनता है। अब प्रॉफिट बुकिंग मैं कैसे करने वाला हूँ तो ये देखिए, तो ये है स्टॉक का आपका all time high which is around 1650 और ये बना कब था 2022 में, मतलब आज से दो साल पहले। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो स्टॉक कहाँ पे चल रहा है, स्टॉक ने अपने इस लेवल का एक प्रॉपर ब्रेकआउट दे दिया है। तो यहाँ पे आप प्रॉफिट बुकिंग कैसे कर सकते हैं, दो तरीके हैं आपके पास। पहला तो ये कि स्टॉक ने जो कप एंड हैंडल पैटर्न बनाया था इसका टारगेट क्या है, तो इसका टारगेट आपको देखने को मिलेगा अराउंड 1900 लेवल्स के आसपास। तो दिस इज द टारगेट जो मैंने ऑलरेडी मार्क करके रखा है। ये पूरा आपका जो डेप्थ है इस कप की, यही मैंने ऊपर यहाँ पे ऐड कर दी है, तो इससे हम लोग का टारगेट निकल आया है। ये जो आपको ब्लैक लाइन देखने को मिल रही है ये कौन सी है, ये है ऑल टाइम हाई की। तो अभी स्टॉक ने क्या करा है, ऑल टाइम हाई का एक प्रॉपर ब्रेकआउट दे दिया है। तो यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना मेरे हिसाब से उतना ज्यादा आ, मैं नहीं मानूंगा कि सही है, क्योंकि स्टॉक बहुत ज्यादा बुलिश है और यहाँ पे एग्जिट करने का मतलब है कि आप कुछ मोमेंटम यहाँ पे मिस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका तरीका क्या होगा एग्जिट करने का, पहला जो आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस बनेगा वो बनेगा 1614 का। तो ये एक अच्छा स्टॉप लॉस हो सकता है जिसे हम लोग फॉलो कर सकते हैं। ये अगेन मैं पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए बता रहा हूँ, तो अगर कोई कहेगा कि अरे हंड्रेड रुपीज का प्रॉफिट है यहाँ पे, ये तो लॉस में चला जाएगा एंड ऑल, तो ऐसा नहीं होता है। अगर आपने अच्छे प्राइसेस पे बाई करके रखा है तो आपको थोड़ा बहुत रिस्क करना चाहिए और ज्यादा प्रॉफिट्स के लिए। तो अगर आप यहाँ पे भी कुछ प्रॉफिट बुक कर लेते हो तो गलत नहीं है, क्योंकि आपने ऑल टाइम हाई पे स्टॉक से एग्जिट करा है। तो आप इसका मतलब अगर समझ पा रहे हो तो यही है कि आपने अच्छे लेवल्स पे बाई करके एक और अच्छे लेवल पे आपने एग्जिट करा है। आप यहाँ पे बाई नहीं कर रहे हो, ऑल टाइम हाई पे जो इस समय इंसान बाई कर रहा है वो मेरी नजरों में एक ज्यादा समझदार इंसान नहीं है। यहाँ पे अगर किसी को भी बाई करना है तो ये सिर्फ और सिर्फ स्विंग ट्रेड के लिए हो सकता है। पांच से दस परसेंट आपको प्रॉफिट चाहिए, आपने मोमेंटम में कैप्चर करा और आपका छोटा सा स्टॉप लॉस था और आपने एग्जिट कर दिया। बट जो इंसान यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाह रहा है, छह से सात महीने के लिए पैसा डालना चाह रहा है, वो मेरे हिसाब से अभी गलत है। वो मेरा ओपिनियन है, आपका ओपिनियन डिफर भी कर सकता है। ना यहाँ पे आपका जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है मैंने बता दिया 1640 का, आपका जो मेन टारगेट है वो अराउंड 1900 का टारगेट रहने वाला है। ये कोई भी ट्रेड अपॉर्चुनिटी यहाँ पे नहीं है, बट हाँ इसको आप एक स्विंग ट्रेड के तरीके से देख सकते हो। अगर मार्केट में थोड़ी बहुत वीकनेस रहती है तो ये स्टॉक हम लोग को और अच्छे लेवल्स पे मिल सकता है विच इज अराउंड 1650। तो अगर 1650 पे आके एक अच्छा खासा रिवर्सल आता है तो ये हम लोग का स्विंग ट्रेड बन सकता है। करेंटली मैंने सिर्फ आपको ये चीज बताई है कि यहाँ पे मैं अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या रख रहा हूँ, और सेकंड चीज मैंने ये बताई कि ये स्विंग ट्रेड की अपॉर्चुनिटी कैसे बन सकती है। सो, अब आती सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ये वीडियो था किस लिए। तो ये वीडियो उनके लिए था जो किसी भी स्टॉक में इस समय इन्वेस्ट करके बैठे हैं और उस स्टॉक का टारगेट उनका हिट हो चुका है, बट स्टिल वो ये नहीं समझ पा रहे कि उन्हें एग्जिट कब करना चाहिए। तो इसी तरीके से यही आप अपना माइंडसेट लगा के स्टॉक से एग्जिट करने की कोशिश कर सकते हो। एटलीस्ट आप कुछ ना कुछ प्रॉफिट मार्केट से निकाल के अपने बैंक अकाउंट पे लेके जाओगे, जो कि एक बहुत अच्छी चीज होती है जिससे आपका कॉन्फिडेंस भी बिल्डअप होता है। सेकंड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आती है कि वो स्टॉक्स मैंने बाई कैसे करे। तो देखिए इस समय SBI all time high पे है, इस समय आपका ICICI Lombard all time high पे है, लेकिन ये स्टॉक्स जब गिरे हुए थे तब मैंने बाई करे थे, जिसे हम लोग कहते हैं वैल्यू बाइंग। तो अगर आप वैल्यू बाइंग नहीं कर पाओगे तो ऐसे आप प्रॉफिट्स बुक नहीं कर पाओगे। This is HDFC bank, और क्या ये इस समय उसी जगह नहीं चल रहा है जहां पे एसबीआई था जब मैंने बाई करा था? क्योंकि अगर आप एसबीआई का चार्ट देखोगे उसमें आपको क्या दिख रहा था, उसमें आपको एक proper head and shoulder kind of pattern दिख रहा था, और वहां पे आपको क्या दिख रहा था कि एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट था। तो इस स्टॉक में आपको एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट भी दिख रहा है और यहाँ पे काइंड ऑफ अब एक कप एंड हैंडल बनता हुआ भी दिख रहा है। हो सकता है आगे चल के ये आपका यहाँ से रिवर्सल दे दे, हो सकता है थोड़ा और नीचे आ जाए और 1300 से रिवर्सल दे दे, बट यही तरीका होता है जब हम लोग प्रॉफिट बुक करते हैं, पार्शियल पार्ट्स में करते हैं, thirty percent to forty percent then twenty percent, इस तरीके से प्रॉफिट बुकिंग होती है। उसी तरीके से आपको इन्वेस्ट भी करना होता है। तो अगर आप ये सारी चीज़ें डिटेल में सीखना चाहते हो तो बहुत सिंपल सा एक मेथड है, आप वो फॉलो कर सकते हो। नीचे आपको ज्वाइन बटन दिख रहा होगा, आप ज्वाइन कर सकते हो। सिर्फ 89 रुपीज़ की मेंबरशिप है जिसमें मैं आपको पूरा complete technical analysis course provide करता हूं, जिसमें आपको फंडामेंटल्स के भी थोड़े बिट्स मिल जाएंगे। एंड साथ ही साथ उस मेंबरशिप में मैं आपसे कोशिश करा करूंगा कि कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो इस समय मार्केट में चल रहे हैं वो भी मैं वहां पे शेयर कर सकूं। फॉर एग्जाम्पल कोई स्टॉक अगर मुझे पसंद आ रहा है, मैं किसी स्टॉक पे फोकस करना चाहता हूं, तो वो भी मैं वहां पे शेयर कर दिया करूंगा विद कंप्लीट एनालिसिस। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो you are most welcome. And till then हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई स्टॉक है जिसके बारे में आप जानना चाहते हो, नीचे कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है। Thank you so much for watching guys, मिलते हैं हम लोग।